Kasam Tere Pyaar Ki में तनुजा हो गई है अपसेट क्योंकि रानो और मल्लिका उस पर इल्जाम लगा रही हैं ऋषि से शादी करने के लिए। सीरियल कसम में चल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा और इस ड्रामे के बीच में फाइनली ऋषि और तनुजा की शादी हो गई है। जी हाँ, शादी में दुल्हन की जगह पर तनुजा बैठ जाती हैं और किसी को भी पता नहीं चलता कि दुल्हन मल्लिका नहीं तनुजा है। यहाँ तक कि ऋषि को भी कुछ पता नहीं चलता। शादी पूरी होने के बाद जब तनुजा का घूंघट उठाया जाता है तब सब देखकर हैरान हो जाते हैं कि ऋषि की शादी तनुजा से हुई है, मल्लिका से नहीं। लेकिन तभी वहाँ मल्लिका आती है और वो तनुजा ऋषि की शादी होते देखकर बहुत ही आग बबूला हो जाती है। मल्लिका तनुजा पर बहुत चिल्लाती है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई ऋषि से शादी करने की। रानो भी इन सब में मल्लिका का साथ देती है क्योंकि रानो भी तनुजा को बिल्कुल पसंद नहीं करती। रानो मल्लिका को बोलती है कि तनुजा ने उसके लेट आने का फायदा उठाया है और वो उसकी जगह पर बैठ गई और ऋषि से शादी कर ली। लेकिन तभी तनुजा की इतनी बेइज्जती होते देखकर राज आता है और बोलता है कि उसने तनुजा को मल्लिका की जगह पर बिठाया था। राज ने मल्लिका को होटल के कमरे में किसी और के साथ देखा था और इसीलिए वो नहीं चाहता था कि उसकी शादी उसके बेटे से हो। उसने ही तनुजा को ऋषि के साथ शादी करने के लिए कहा था। अब देखते हैं कि शो में आगे क्या नया ट्विस्ट आता है और इस शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस।